JKSSB female supervisor की जो हम एमसीक्यू सीरीज स्टार्ट कर चुके थे, इसे कंटिन्यू करने वाले हैं। और आज की जो वीडियो है इसमें Day 04 तो रहने वाला है। डेली बेसिस पे 25 क्वेश्चन का सेट आपके सामने आ रहा था, आज आपके 100 क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट होने वाले हैं। और ये जो 100 क्वेश्चन का जो आज वाला सेट है, इसमें सिर्फ और सिर्फ जो आपके सिलेबस में जनरल साइंस वाला सेक्शन है उस वाले सेक्शन को कवर करा जा रहा है। इसी तरह से आने वाले दिनों में एक दिन सिर्फ कंप्यूटर वाला सेक्शन कवर करेंगे, एक दिन reasoning कवर करेंगे। इस तरह से हम कुछ दिनों तक पैटर्न लेकर चलेंगे, फिर दोबारा से मिक्स वाले सेक्शन की तरफ आ जाएंगे। और आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा अपडेट भी आपसे शेयर करना चाहूँगा कि Female Supervisor के कुछ एस्पिरेंट्स JKSSB चेयरमैन तक जा पहुँचे हैं कि एग्ज़ाम को अभी एक्सटेंड करना चाहिए, बट एग्ज़ाम अभी एक्सटेंड नहीं होने वाला है। क्लियरली मेंशन करा गया चेयरमैन सर के द्वारा। तो आप में से अगर कोई ये उम्मीद लेकर बैठा है कि एग्ज़ाम एक्सटेंड होगा, थोड़ी मेहनत कम कर लेता हूँ, बाद में और मेहनत कर ली जाएगी, तो उन चीज़ों पर मत फोकस कीजिए। एग्ज़ाम प्रॉपर टाइम पर होने वाला है, तो उसके अकॉर्डिंग तैयारी कीजिए। और इसी बात को ध्यान में रखते हुए कल की अगर मैं बात करूँगा, आपके लिए जो हमने मॉक टेस्ट तैयार करा है, टेस्ट सीरीज़ तैयार करी है, उसमें 3 टेस्ट आपके लिए अनलॉक कर दिए गए हैं। अगर आप वो एप्लीकेशन में जाके टेस्ट सीरीज़ ओपन करते हो, अगर आप उसे नहीं भी परचेज़ करोगे तब भी आप ये 3 तरह के टेस्ट जो हैं, चाहे वो reasoning का होगा, एक दो सेक्शन और कुछ टेस्ट वहाँ पर ओपन करेंगे, आप उन्हें जाके अटेम्प्ट कर सकते हो। आने वाले दिनों में कुछ और नए टेस्ट भी आपके लिए वहाँ पर ओपन करे जाएंगे। तो आपने वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाना है, वहाँ पर जाके एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा, वहाँ पर जाके अपने ऐप को इंस्टॉल करना है। ऐप को इंस्टॉल करने के बाद Female Supervisor Test सीरीज़ को आपने ओपन करना है। जब आप ओपन करोगे, अगर आप परचेज़ करोगे तो मॉक टेस्ट, सब्जेक्टिव टेस्ट सब कुछ ओपन हो जाएगा। अगर आप नहीं परचेज़ करना चाहते, जो फ्री वाले टेस्ट हैं वहाँ पर, वो आपके लिए ओपन हो जाएगा, नेगेटिव मार्किंग के साथ है। वहाँ पर जाइए, टेस्ट अटैम्प्ट कीजिए, अपना स्कोर चेक कीजिए। अब स्टार्ट करते हैं आज की इस वीडियो को। फर्स्ट क्वेश्चन आज का आपके सामने स्क्रीन में है, कहा जा रहा है which among the following is the CGS unit of energy. आपको बताना है इनमें से एनर्जी की सीजीएस यूनिट क्या आ जाती है। आपके सिलेबस में मेंशन है ना वेरियस सोर्सेज ऑफ एनर्जी का चैप्टर, तो एनर्जी की सीजीएस यूनिट क्या है? देखो जूल जो है वो एनर्जी की एसआई यूनिट है, बट यहाँ पे एसआई यूनिट नहीं पूछा, सीजीएस यूनिट पूछा है, तो वो अर्ग हो जाएगी, ईआरजी करेक्ट आंसर देखने को मिल रहा है। तो जो एसआई यूनिट है और सीजीएस यूनिट में क्या रिलेशनशिप आता है, 1 जूल 10 की पावर 7 अर्ग के बराबर होता है, ठीक है। तो ये रिलेशनशिप भी आपको पता होना चाहिए। फिलहाल जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 77 की बात करेंगे, कहा जा रहा है which among the following converts mechanical energy into electrical energy. इनमें से ऐसा क्या है जो मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है? मतलब जो शाफ्ट वर्क हो रहा है, शाफ्ट घूम रही है, उसकी वजह से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो रही है। मोटर में क्या होता है, मोटर में आप इलेक्ट्रिसिटी खुद सप्लाई करते हो, फिर इलेक्ट्रिसिटी से मैकेनिकल एनर्जी मिलती है। तो मोटर के केस में रिवर्स होता है। लेकिन जनरेटर है जहाँ पे शाफ्ट घूमती है, शाफ्ट घूमने की वजह से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, तो यानी कि मैकेनिकल एनर्जी इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है। तो ऑप्शन नंबर बी जनरेटर यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करेंगे आज के, यानी कि क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट की बात करेंगे। कहा जा रहा है the SI unit of calorific value is. Calorific value की एसआई यूनिट क्या हो जाएगी आपको वो बताना है। Joule, joule kilogram, kilo joule per KG या फिर इनमें से कुछ भी नहीं। तो देखो एसआई यूनिट की बात करेंगे जूल पर किलोग्राम हो जाएगी। इसे ऑप्शंस में यहाँ पर जो किलो जूल के टर्म्स में दिया गया तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। ऑप्शन नंबर सी आप करेक्ट आंसर बोल दोगे, क्योंकि है एक्चुअली में कि कितनी हीट प्रोड्यूस हो रही है जब आप एक के जी फ्यूल को बर्न कर रहे हो। एक के जी फ्यूल को बर्न करने पे कितनी जो एनर्जी है वो प्रोड्यूस हो रही है, आप इस तरह से बोल सकते हो। तो जूल पर किलोग्राम तो है नहीं, तो हम ऑप्शन नंबर सी पे टिक कर लेंगे, kilo joule per kilogram correct answer हो जाएगा। आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन की बात करेंगे। कहा जा रहा है which among the following is the non renewable source of energy. इनमें से क्या है जो नॉन रिन्यूएबल सोर्स है एनर्जी का? सन, विंड, टाइडल एनर्जी या फिर फॉसिल फ्यूल्स। नॉन रिन्यूएबल मतलब आप उन्हें रिन्यू नहीं कर सकते हो। तो इसका मतलब सन की एनर्जी को बार बार यूज़ कर सकते हैं, विंड एनर्जी को भी बार बार यूज़ कर सकते हैं, टाइड्स की एनर्जी को भी बार बार यूज़ कर सकते हैं। लेकिन फॉसिल फ्यूल्स जो है रिन्यूएबल मतलब एक टाइम के बाद ये खत्म हो जाएंगे, डिप्लीट हो जाएंगे, तो नॉन रिन्यूएबल की कैटेगरी में आते हैं। बन जाएगा लेकिन बनने में पता नहीं कितने लाखों साल लग जाएंगे, इसीलिए हम इसको क्या बोलते हैं, ये नॉन रिन्यूएबल है। तो ऑप्शन नंबर डी में आपको फॉसिल फ्यूल्स देखने को मिल रहा है, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक काम मैं आप सभी के लिए और करने जा रहा हूँ कि अभी हंड्रेड क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं, तो मैं पूरे हंड्रेड क्वेश्चन का पीडीएफ बनाने जा रहा हूँ। वो जो पीडीएफ जब हंड्रेड क्वेश्चन का पूरा तैयार हो जाएगा, बन जाएगा, उनके साथ आंसर भी मैं लिख दूंगा, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन का सेट, फिर आंसर, फिर पच्चीस क्वेश्चन का सेट, फिर आंसर, इस तरह से पूरा प्रॉपर एक हंड्रेड क्वेश्चन का पीडीएफ बना के मैं आपके लिए वो टेलीग्राम ग्रुप पर शेयर करने वाला हूँ। आप जाके टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, जो स्पेशल फीमेल एस्पिरेंट्स के लिए बनाया गया, उसका लिंक भी वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिलेगा, वो ज्वाइन कर लो, वहाँ पर पीडीएफ मिल जाएगा। साथ ही साथ ये पीडीएफ मैं अपने एप्लीकेशन पर भी अपलोड कर दूंगा। आगे चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर एटी की बात करेंगे। कहा जा रहा है which among the following is the best quality coal coal having more than eighty percent carbon? Peat, lignite, bituminous, anthracite, A N T H R A, ठीक है। इनमें से कौन सा बेस्ट क्वालिटी कोल है जिसमें एटी, एटी फाइव परसेंट से ऊपर आपको कार्बन कंटेंट देखने को मिलता है? तो वो एंथ्रासाइट है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी करेक्ट। ये पहले first stage, second stage, third stage, finally anthracite बनता है, तो भी बेटर क्वालिटी का कोल बन जाता है। तो option number D correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एटी वन की बात करेंगे। कहा जा रहा है Korba super thermal power plant, Korba Chhattisgarh में जगह भी है, वहाँ से भी आप रिलेट कर सकते हो, आपको पता होगा। तो थर्मल पावर प्लांट कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में है। Option number C correct answer हो जाएगा। What is the full form of A T P? A T P की फुल फॉर्म क्या है आपको वो बताना है। Adenosine triple phosphorus, adenyl triphosphate, adenosine tri, adenosine triphosphate. Option number three में आपको देखने को मिल रहा है, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो एटीपी की फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, और इसे एनर्जी करेंसी भी कहा जाता है सेल का। एनर्जी करेंसी ऑफ सेल किसे कहा जाता है? एटीपी को कहा जाता है। तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आज की जो वीडियो है, अभी जो क्वेश्चंस बना रहा हूँ मैं Expected बना रहा हूँ, इसके बाद जो क्वेश्चन स्टार्ट होंगे वो JKSSB में पूछे गए क्वेश्चन हैं।
क्वेश्चन नंबर एटी, 85 भी नहीं, जब JKSSB पूछे कि क्वेश्चन रिसेंटली एग्जाम में पूछे क्वेश्चन स्टार्ट होंगे मैं आपको बता दूंगा। Which among the following conducts, इनमें से क्या है जो वाटर और मिनरल को, मतलब पेड़ों के पत्तों की बात करें वहीं पे खाना बनता है, वहाँ तक पहुँचाने का काम करता है। रूट से लीव्स तक जो है वो वाटर और मिनरल्स को पहुँचाने का काम कौन कर रहा है? जाइलम, फ्लोएम दोनों या ट्रांसपोर्टर। तो जाइलम का काम है पाना वगैरह, पानी वगैरह पहुँचाना ना, तो option number A correct answer हो जाएगा। आगे चलेंगे, which among the following is a fat soluble vitamin. दो तरह के विटामिन हो जाएंगे, एक वाटर सोल्यूबल एक फैट सोल्यूबल, है ना। तो यहाँ पे पूछा गया फैट सोल्यूबल विटामिन कौन सा है, आपको वो बताना। देखो अगर हम फैट सोल्यूबल की बात करेंगे, फैट सोल्यूबल में आ जाएगा ए, डी, ई और एच। तो वाटर सोल्यूबल में आ जाएगा बी सी। वाटर सोल्यूबल में कौन सा है? बी सी है, बाकी सारे फैट सोल्यूबल हो जाएंगे। तो आपसे यहाँ पे पूछा था फैट सोल्यूबल कौन सा है, है ना। तो ए, डी, यहाँ पे एक सेकंड आपसे क्या पूछा गया यहाँ पे, यहाँ पे पूछा गया फैट सोल्यूबल है ना। तो ए, डी, ई, के सारे, मतलब बी और सी को छोड़ के बाकी सभी जो हैं वो फैट सोल्यूबल की कैटेगरी में आते हैं। वाटर सोल्यूबल में बी और सी आते हैं। तो बी तो वाटर सोल्यूबल है, फैट सोल्यूबल कहाँ से हो जाएगा? इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। फैट सोल्यूबल पूछा था ना, तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा मैं गलत कर चुका हूँ क्योंकि फैट सोल्यूबल नहीं, मुझे वाटर सोल्यूबल करना था। तो वाटर सोल्यूबल विटामिन भी है। अगर फैट सोल्यूबल की बात करेंगे तो फैट सोल्यूबल में ए भी आ रहा है, डी भी आ रहा है, तो ये थोड़े ऑप्शन थोड़े से वो हो गए। तो इसको मैं जब आपसे पीडीएफ शेयर करूँगा तब मैं करेक्ट कर लूँगा। Which is, इसका याद ध्यान रखिएगा, ठीक है। ये जो बी और सी हैं वो वाटर सोल्यूबल है, बाकी फैट सोल्यूबल हैं। Which is also known as lock jaw. Lock jaw किसे कहा जाता है? ये डिजीज़ की कैटेगरी में आप पढ़ते हो, कम्युनिकेबल नॉन कम्युनिकेबल है ना वहाँ पे। तो टेटनस को ही लॉक जा के नाम से भी जाना जाता है। Option number C correct answer, जो प्रॉपर टाइम पे वैक्सीनेशन होनी चाहिए। और कई बार ये भी पूछा जाता है कि टेटनस जो है किस वजह से होता है, तो बैक्टीरिया की वजह से होता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है ना। कैसा है? बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, मतलब किसकी वजह से होता है? बैक्टीरिया की वजह होता है ना, आपके वायरस की वजह से डिजीज़ होता है या ये प्रोटोजोआ की वजह से होता है, किसकी वजह से होता है? तो ये बैक्टीरिया की वजह से होता है। Option number C correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 86 की बात करेंगे, which among the following is a viral disease. अब आप बताओ इनमें से वायरल डिजीज़ कौन सा है, आपको ये बताना है। तो यहाँ पर देखिए टाइफाइड, कॉलरा, टेटनस, ये सभी कैसे हैं? सभी बैक्टीरियल डिजीज़ हैं। ये सभी बैक्टीरिया की वजह से आते हैं, कम्युनिकेबल डिजीज़ तो है ही है, बट बैक्टीरिया की वजह से होने वाले डिजीज़ हैं। जबकि रैबीज़ की बात करेंगे, ये वायरस की, रैबीज़ वायरस होता है उसकी वजह से हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। Which among the following is the deficiency disease of vitamin C. Vitamin C की वजह से कौन सी डिजीज़ होती है अगर विटामिन सी की कमी हो जाएगी, तो आपसे यहाँ पर वही पूछा जा रहा है। तो विटामिन सी की अगर कमी होती है तो स्कर्वी जैसी डिजीज़ देखने को मिलती है ना। इस क्वेश्चन की नंबरिंग में कोई मिस्टेक तो नहीं करी मैंने। 83, 84, 85, एटी सिक्स, ठीक है, 87, आगे चलते हैं। ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन की बात करेंगे, आपको किस में देखने को मिलता है? ऑटोट्रॉपिक मतलब ऑटो मतलब खुद खुद खाना बनाते हैं, तो अपना खाना खुद कौन बनाते हैं? ग्रीन प्लांट्स बनाते हैं, तो इसका मतलब ग्रीन प्लांट्स यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 89 की बात करेंगे, कहा जा रहा है which among the following is related to ozone layer depletion. Ozone layer depletion से कौन रिलेट करता है, आपको ये बताना है। देखिए एक है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, कायोटो, कई सारे प्रोटोकॉल आपको दिए गए हैं, बट जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है वो ओजोन लेयर डिप्लीशन से रिलेट करता है। 1987 से फाइनलाइज करा गया था। कहा गया था जो भी ओ डी एस हैं, ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेज हैं, हमें उन्हें ख़त्म करने का काम करना है। तो किसमें डिसाइड करा गया था? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में डिसाइड करा गया था। इसका मतलब ओजोन लेयर से कौन रिलेट कर रहा है? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल रिलेट कर रहा है। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर 90 की बात करेंगे, कहा जा रहा है which pigment gives green colour to the leaves. इनमें से क्या है जो ग्रीन कलर प्रोवाइड करता है लीव्स को, आपको यहाँ पर वो बताना। देखो ग्रीन कलर कौन प्रोवाइड करता है लीव्स को? क्लोरोफिल प्रोवाइड करता है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट, जो कि क्लोरोप्लास्ट में होता है, जो कि आगे सेल के अंदर हो जाएगा, सेल के अंदर क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्लोरोफिल, और ये ग्रीन कलर प्रोवाइड करने का काम करता है। Option number C correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन 91 की बात करेंगे, what is the scientific name of vitamin B nine. Vitamin B का नाइन का साइंटिफिक नेम क्या होता है? कभी कभी फोलेट लिखा होगा, यहाँ पे फॉलिक एसिड दिया हुआ है, तो option number D correct answer हो जाएगा, है ना। क्वेश्चन नंबर 92 की बात करें, अगर वीडियो सही लग रही है तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, और इससे पहले वाली क्वेश्चन सीरीज़ भी आप ज़रूर देखिएगा। और अभी मैं आपके लिए काम कर रहा हूँ करंट अफेयर्स पर, एक मैराथन क्लास बनाऊँगा पूरी 2024 की, जो अभी स्टार्टिंग के 5-6 महीने जितने भी आपके सामने आएंगे वो सारे करंट अफेयर्स बना रहा हूँ, आपके एग्जाम से पहले पहले आपको कवर करवाने हैं मैंने। Which is also known as black gold. Black gold किसे कहा जाता है? अच्छा आपको इन्हें बताया ही नहीं, यहाँ से जो क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं ना, ये कहाँ से, हाँ यहाँ से क्वेश्चन नंबर 87 से जितने भी क्वेश्चन स्टार्ट हो रहे हैं आगे जाओ एंड तक आने वाले हैं, ये सभी जो JKSSB के रिसेंट एग्जाम हुए हैं उनमें पूछे गए क्वेश्चन है, ठीक है। 87 से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ आगे, तो 88 हमने डिस्कस कर लिया, 89 भी डिस्कस कर लिया, 90 भी डिस्कस कर लिया, 91 डिस्कस कर लिया, 92 की बात करेंगे। ब्लैक गोल्ड इनमें से किसे कहा जाता है? तो पेट्रोलियम को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर है करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये सारे क्वेश्चन JKSSB में पूछेंगे आप जो आपके सामने आएंगे। The hormone released by the pineal gland that regulates the sleep wake cycle is called. एक पिनियल ग्लैंड एक हार्मोन सिक्रेट करता है जिसकी वजह से आपको नींद आती है, फिर आप उठ जाते हो, वो कौन सा हार्मोन है आपसे वो पूछा जा रहा है, तो वो मेलाटोनिन है। Option number A correct answer हो जाएगा ना। मेलाटोनिन रात के टाइम पे ज़्यादा सिक्रीट होता है। रात के टाइम पे क्यों सिक्रीट होता है? क्योंकि लाइट सेंसिटिव है, जब लाइट नहीं रहेगी ये ज़्यादा एक्टिवेट होना स्टार्ट हो जाएगा, इसी वजह से रात के टाइम पे ज़्यादा नींद आती है ना। तो मेलाटोनिन ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन 94 की बात करेंगे, आपसे पूछा जा रहा है What is the causative organism for tuberculosis. फिर वही पूछा गया कि ट्यूबरक्लोसिस किसकी वजह से होता है, फंगाई की वजह से होता है, बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ, किसकी वजह से होता है, आपसे इस तरह से यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो ट्यूबरक्लोसिस की अगर हम बात करेंगे तो ये आपको पता है एक बैक्टीरिया होता है जिसका नाम होता है माइकोबैक्टीरियम, इस तरह से है ना। तो इसका मतलब माइकोबैक्टीरियम बैक्टीरिया की बात करते हैं, बैक्टीरिया की वजह से हो रहा है, option number B correct answer हो जाएगा। और लंग्स पे इफेक्ट डालता है ट्यूबरक्लोसिस की खांसी वगैरह आपको सभी को पता ही, कम्युनिकेबल डिजीज कैटेगरी में आ जाते हैं। क्वेश्चन 95 की बात करेंगे, which among the following is not a green house gas. इसमें से क्या है जो ग्रीन हाउस गैस नहीं है, आपसे वो पूछा जा रहा है। Methane, nitrous oxide, carbon dioxide, hydrogen. Hydrogen जो है वो ग्रीन हाउस गैसेस की कैटेगरी में नहीं आती। Option number D correct answer हो जाएगा। क्वेश्चन 96 की बात करेंगे, ओजोन लेयर की बात करेंगे जो हार्मफुल यूवी रे से बचाने का काम करती है। ये ओजोन लेयर किसका हिस्सा है? देखो हमारे अर्थ जो एटमॉस्फेयर की लेयर्स है उसकी अगर हम बात करेंगे, नीचे ट्रोपोस्फेयर आ जाएगा, फिर स्ट्रेटोस्फेयर आता है, फिर मेसोस्फेयर आता है, फिर थर्मोस्फेयर, फिर एक्सोस्फेयर। जो स्ट्रेटोस्फेयर वाला हिस्सा है यहाँ पर ओजोन आपको देखने को मिलती है, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी स्ट्रेटोस्फेयर है, वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन 97 की बात करेंगे, कहा जा रहा है after diagnosis of a disease in a person, जब एक किसी पर्टिकुलर पर्सन में कोई डिजीज़ डायग्नोस हो चुके है, डॉक्टर एडवाइस करता है पेशेंट को कि अब आयरन और फॉलिक एसिड की टेबलेट लीजिए, इसका मतलब उसको कौन सी प्रॉब्लम है? चार तरह के ऑप्शन दिए गए, इसका मतलब उसको खून की कमी है, एनीमिया, तभी उसको आयरन और फॉलिक एसिड का मेंशन करा जा रहा है। तो option number B correct answer हो जाएगा। और एग्जाम में पूछा गया था प्रेग्नेंट वुमेन से रिलेटेड कि उन्हें कौन सी टैबलेट ज़्यादा दी जाती है, कौन सी किसी की कमी होती है, तो फॉलिक एसिड या वो फोलेट्स वाली बात करेंगे, वो वो जो आपको बताता था विटामिन बी नाइन वाला, उसकी कमी हो जाती है, खून वगैरह की कमी हो जाती है, इसीलिए तो एनीमिया जो है, एनीमिया की एनीमिया की प्रॉब्लम होगी, खून की कमी होगी, तो आपको आयरन और फॉलिक एसिड खाने को कहा जाएगा। क्वेश्चन नंबर 98 की बात करेंगे, chlorophyll in photosynthesis is used for. Chlorophyll का काम क्या है फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में आपको वो बोला जा रहा है, तो लाइट को एब्जॉर्ब करने का काम कर रहा है, फिर लाइट एनर्जी केमिकल एनर्जी इस तरह से कन्वर्ट वगैरह हो रही है, तो option number A correct answer हो जाएगा। और अगर आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हो ना, वहाँ पर सब्जेक्टिव टेस्ट भी mock test full length upload करा गया, वो भी full length mock test upload होंगे, लेकिन साथ ही साथ सब्जेक्ट जैसे reasoning के टॉपिक वाइज टेस्ट हैं, साइंस के भी कुछ टॉपिक वाइज टेस्ट हैं, कुछ पेंडिंग है वो भी ऐड करने, कंप्यूटर के टॉपिक वाइज टेस्ट वहाँ पर ऐड करेंगे, इस तरह से और भी कई सारे टॉपिक वाइज टेस्ट वहाँ पर ऐड करे गए। आने वाले टाइम पर अभी कई सारे पेंडिंग है वो भी मैं साथ अपलोड करता जा रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 99 की बात करेंगे, the structural and functional unit of ecology is known as. Ecology का स्ट्रक्चरल फंक्शनल यूनिट किसे कहा जाता है, तो वो इकोसिस्टम को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। आज के लास्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, which among the following is a renewable resource. इनमें से क्या है जिसे आप रिन्यू दोबारा दोबारा यूज़ कर सकते हो, वो विंड है। Option number D correct answer हो जाएगा। इसी के साथ आज की इस वीडियो को एंड करेंगे।
टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिलेगा, एप्लीकेशन का लिंक भी कमेंट सेक्शन में मिलेगा, उसमें फुल कोर्स ज्वाइन करना है तो फुल कोर्स ज्वाइन कर लो, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना है तो टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लो। और साथ ही साथ आपको बताना चाहूँगा, अगर आप मुझसे कनेक्ट करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम JK latest Info के नाम से वहाँ पे जाके कांटेक्ट कर सकते हो। तो फिलहाल करेंगे वीडियो को एंड, मिलेंगे नई वीडियो में किन्हीं नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए thank you and जय हिंद।